Hello everyone, Namaste, मेरा नाम है आस्ता और आज़की है कवेता आप सबसे मेरे एक नवेदन हैं पहाड मन को सुखूल और आखों को नजारे देते हैं रूख को तसली और दिल को अपना बना लेते हैं मन को जागरत कर देते हैं, आनन से उल्लास से भर देते हैं पहाड है ये, सबको ये अपना बना लेते हैं कितना सुन्दर मन मोहब लगता होगा ना जब पहाडों में खुमने जाते हैं फोटोस क्लिक करते हैं और पिक्निक मनाते हैं फिर क्यों उसी को दूशित कराते हैं, स्वच स्थान को प्रदूशित कराते हैं Anxiety, Depression, Loneliness, Aggression, Mountain Accepts You As You Are फिर क्यों अपनी Responsibility से तुम वाकिप नहीं हो पाते हैं स्वच हवा का श्रोथ है वो Life Regulator, Life Savior है वो बाहे फैला कर पहाड सब का स्वागत करते हैं और बदले में Rappers, Scans and Other Waste से लोग उन्हें जटकते हैं आक्रोश मन में लिए वो फिर भी तुम्हें नराज की दिखाते नहीं अपने बच्चों की तरह फिर भी तुम्हें गोदी में जुलाते हैं नदियों का भी पानी दूशित हो रहा है और लोगों का कहना है कि उनका पाप धुर रहा है पहाडों से भी पलायन हो रहा है नदिया कम थी क्या कि अब व्यक्ति पहाडों में भी अपने पाप की गंद छोड़ रहा है मंदिर तुम्हारा सजा हुआ है, देवी देवताओं का हर मंत्र रटा हुआ है फिर क्यों तुमने उन्ही के घर को प्रदूशित करा हुआ है देवी देपताओं का घर है पहाड ध्वन्यों से जो करदे मन का श्रिंगार, वो मन आकरशित करने वाला यंत्र है पहाड तुम्हें चिंता रहित करने वाला मंत्र है पहाड पहाड ही तुम्हारे सच्चे मित्र हैं यही तुम्हारे अपने हैं तो क्यूं रखे तुमने अपनों से ही गिलेशिक हुए हैं सबसे मेरा ये निवेदन है कि पहाड ही आपका असली धन है तो लक्षमी को अपनी तुम नाराज मत करना पूड़ा और कच्रा तुम पहाड में ना फेकना क्योंकि तुम तो चले जाओगे अपनी गंदगी छोड़ जाओगे और वो रह जाएंगी कहीं नीव पर पहाडों में पेडों की बढ़ जाएंगी तकलीफे नेचर की फिर तुम्हारी ये गुस्ताखी माफ नहीं की जाएगी अगली बार जब नेचर की बारी आएगी शुक्रिया तो मेरा ये आप सबसे निवेदन है कि पहाडों में कच्रा ना फेके और पहाडों को स्वच रखे शुक्रिया